Hello everyone, welcome to this video. और मेरा नाम है aman trivedi और इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं SSC CGL 2023 Tier-2 के paper को, इंग्लिश के paper को। आप सभी लोग जानते हैं कि SSC CGL 2024 का जो टीयर 1 का paper है that is almost over. कुछ ही शिफ्ट्स के paper अब और बचे हुए हैं, मोस्ट ऑफ द शिफ्ट्स अब ओवर हो चुकी हैं। And now you guys must be preparing for CGL 2023, CGL 2024 Tier-2। तो tier 2 की तैयारी के लिए जो स्टेप 1 होता है वो ये होता है कि आप प्रीवियस, प्रीवियस यानी कि जो सबसे पिछले साल है that is 2023, 2023 के tier 2 के paper को आप बहुत अच्छी तरीके से देख लें। तो सबसे पहला काम जो आपको करना चाहिए वो यही करना चाहिए कि CGL 2023 के tier 2 का जो क्वेश्चन paper है आप उसे बहुत अच्छी तरीके से देख लें। तो आज के इस video में हम बात करने वाले हैं CGL 2023 के tier 2 के क्वेश्चन paper के बारे में, ठीक है। बिफोर we move ahead, अगर आपने हमारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं किया है तो आप इंस्टॉल कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप ऐप स्टोर पर learn study and grow the L S G dot कर सर्च करके भी आप हमारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं और आप हमारे कोर्सेज को एक्सेस करने के लिए W W W dot the L S G dot in पर जाकर भी एक्सेस कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे ने हम अगर हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप Telegram पे सीधे जाकर भी सर्च कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप हमारे कोर्सेज को एक्सेस करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़ेगा। वहां पर आपको हमारा ये इंग्लिश वोकैबुलरी का कोर्स जो कि word power made easy book पे बेस्ड है वो आपको मिल जाएगा, आप इसे भी वहां से परचेज कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम शुरू करते हैं अपने क्लासेस को, अपने कोर्स को, अपने क्लास को, जिसमें हम बात करने वाले हैं आपके CGL 2023 के tier 2 के क्वेश्चन paper के विषय में। तो पहला क्वेश्चन जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत ही सिंपल, बहुत ही इजी क्वेश्चन हमारा पूछा गया था, that was we has seen that movie before. इस सवाल में कुछ भी बहुत ही डिफिकल्ट नहीं है। सवाल का जो सब्जेक्ट है हमारा वह है हमारा वी, और आप सभी जानते हैं कि ये जो सब्जेक्ट we होता है ये कैसा होता है बच्चों, ये होता है आपका प्लूरल सब्जेक्ट, और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ में आप लगाते हो प्लूरल हेल्पिंग वर्ब, ठीक है। तो यहाँ पर जो इन्होंने यूज किया है वो हैज यूज किया है, हैज का प्रयोग ना होकर क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पर आप सिंपली have का यूज कर दोगे। तो इसमें कुछ खास नहीं था, सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट का ये क्वेश्चन था, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। We has seen that movie before की जगह पर क्या हो जाएगा, we have seen that movie before. देखो ये क्वेश्चन बहुत आसान है, आपको लग सकता है कि क्या ये तो बहुत ही सिंपल है, इतना तो बहुत आसान है करना। देखो अगर ये सिंपल है तो इससे आपके ऊपर एक थोड़ा सा एक्स्ट्रा दबाव बनता है और एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है कि आपको एक भी सवाल गलत नहीं करना है। क्योंकि देखो यहाँ पर हम कंपटीशन लड़ने आए हैं, कंपटीशन में क्या होता है कि अगर मेरे भी 10 सही हैं और आपके भी 10 सही हैं तो वहां पर कंपटीशन है, क्वालिफाइंग नहीं है, कॉम्पीट करना है। कॉम्पीट करना है तो आपको एक भी सवाल गलत नहीं करना है। 45 क्वेश्चंस हैं आपको और अगर आप इसमें एक क्वेश्चन आपके थ्री मार्क्स का है और निगेटिव मार्किंग आपकी माइनस वन बाई थ्री है, तो अगर आप एक सवाल गलत करते हैं तो जो आपने तीन सही जोड़ रखे थे वो तो जाता ही जाता है, साथ में माइनस वन भी जाता है, तो आपको इफेक्टिवली माइनस चार का नुकसान होता है एक सवाल के गलत होने पर। इसलिए ये जरूरी है कि आप ये समझें कि आप एक भी सवाल गलत ना करें, ठीक है। मतलब ऐसा संभव नहीं है कि एक भी सवाल गलत ना हो, हो जाता है एक आध गलत, बट हमारी कोशिश ये रहनी चाहिए कि एक भी गलत ना हो, ठीक। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इस we have seen that movie before लिखा हुआ है, इसकी जगह पर हो जाएगा we have seen that movie before, ठीक। तो यहां पर आपका सिंपल सा आंसर हो जाएगा we have seen that movie before, इसमें कुछ भी खास नहीं था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कहता है despite their differences the two politicians decided to dash and work together for the greater good. यानी कि डेस्पाइट का मतलब होता है के बावजूद, डेस्पाइट का मतलब हो जाता है के बावजूद, उनके डिफरेंसेस के बावजूद, यानी कि उनमें मतभेद होने के बावजूद दो पॉलिटिशियंस ने डिसाइड किया क्या, and work together to for the greater good, यानी कि बेहतर बड़े कार्य के लिए उन्होंने अपने मतभेदों को भुलाया और काम करना शुरू किया, यानी कि उनमें मतभेद थे और उन्हें उन्होंने भुलाया। <clears throat> करेक्ट। ऑप्शंस हमारे दिए हुए हैं ईडियम। देखो ये चीज आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हो कि ईडियम्स को पूछने का अभी ssc का एक सेट फॉर्मेट नहीं है। कभी ssc इस तरीके से पूछता है, कभी आपको ईडियम देकर आंसर पूछता है, तो अलग-अलग तरीके से अभी ईडियम आपके ssc पूछ रहा है। एक, एक पर्टिकुलर एक ही फिक्स पैटर्न नहीं है कि इसी तरीके से पूछेगा, तो इसलिए आपको हर तरीके से प्रिपेयर्ड रहना है। यहाँ पर इन्होंने क्वेश्चन दिया हुआ है, चार ईडियम्स हमें दिए हुए हैं, हमें सही ईडियम की को चूज करना है। पहला लिखा हुआ है बरी द हैचेट. हैचेट होता है आपका छोटी छोटी सी कुल्हाड़ी, छोटी जो कुल्हाड़ी होती है जो वो एक तरीके से उसको मान लो आप जो आ, उसमें ना अर्जुन वेल्ली गाने में जो रणबीर कपूर पकड़े हुए हैं, तो that is उस तरीके की छोटी कुल्हाड़ी को हैचेट कहते हैं। और बेरी करने का मतलब होता है दफनाना, तो हैचेट को दफना दिया, यानी कि हम अर्जुन वेल्ली गाने में रणबीर कपूर उस हैचेट को से लोगों को मार रहा था, अगर उसको दफना दो यानी कि रिकंसाइल कर लिया, सुलह हो गई, ठीक है। तो बेरी the hatchet का मतलब होता है सुलह हो जाना, सुलह कर लेना, ठीक। Bark up the wrong tree, bark मतलब होता है आपका देखा जाए तो जो पेड़ की छाल होती है उसे बार्क कहते हैं। Bark up the wrong tree यानी आप गलत पेड़ की छाल उतार रहे हो। कहने का मतलब हो गया कि आप गलत जगह पर अपने प्रयास कर रहे हैं, यानी कि आप गलत जगह पर प्रयास कर रहे हैं, गलत जगह पर अपने एफर्ट डाल रहे हैं।
गलत जगह पर एफर्ट्स लगा रहे हैं, ठीक है। आगे कहता है blow off steam. Blow off steam, इसको ऐसे समझ लो, स्टीम मतलब भाप, स्टीम से ही देखो चीजें चलती हैं, यानी कि रेल है, स्टीम इंजन होता था ना ट्रेन में पहले। ब्लो ऑफ मतलब निकल जाना, तो ब्लो ऑफ स्टीम जैसे कि आपका कोई इमोशन आपके अंदर भरा हुआ हो तो उसे आप निकल जाने दें, या फिर आप में बहुत ज़्यादा एनर्जी या बहुत बहुत ज़्यादा परेशान है तो ब्लो ऑफ करने के लिए, निकलने के लिए, इमोशन वगैरह को निकालने के लिए होता है ब्लो ऑफ स्टीम। और बर्न द मिडनाइट ऑयल का मतलब हो जाता है मिडनाइट ऑयल को जलाना, मतलब रात में पढ़ाई करना, दिन रात पढ़ाई करना। Burn the, he is burning midnight oil nowadays, यानी कि रात रात भर जब भर जाग के पढ़ाई करना, जो कि आप सब लोग करते हैं। तो यहाँ पर जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा आपका, पहली ही लाइन में इन्होंने लिखा हुआ है कि डिस्पाइट their differences, यानी कि उनके डिफरेंसेस के बावजूद, यानी उनमें मतभेद थे और उन्होंने अपने मतभेदों को भुलाया। तो सही जवाब हमारा हो जाएगा पहला, that is bury the hatchet. ठीक है, despite their differences the two politicians decided to bury the hatchet and work together for the greater good. ठीक है, bark up the wrong tree यहाँ पर नहीं सुटेबल है, ब्लो ऑफ स्टीम भी सुटेबल नहीं है, बर्न द मिडनाइट ऑयल भी सुटेबल नहीं है। दो पॉलिटिशियंस ने सुलह करी है, इसलिए पहला आंसर यहाँ पर सुटेबल हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है this is the book whom I wanted to buy. This is the book whom I wanted to buy. आपको इस सवाल में एरर बताना है, ठीक है। लिखता है हुम, यहां पर आपने प्रयोग किया है हुम का, ठीक है। अगर आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखें तो कह रहा है दिस इज द बुक, ठीक है। फिर यहां पर आपने हुम का प्रयोग किया है, ध्यान दीजिए हु, हुज और हुम, ये हु की तीन फॉर्म्स हो जाती हैं। हु जो होता है आपका, ये आपका सब्जेक्टिव केस हो जाता है। हुज जो होता है आपका, ये आपका पजेसिव केस हो जाता है। और जो हुम है आपका, ये आपका ऑब्जेक्टिव केस हो जाता है। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार ही आपका सब्जेक्टिव केस है, हिज आपका पजेसिव केस है और हिम आपका ऑब्जेक्टिव केस है। ही को जब एज अ सब्जेक्ट यूज करेंगे तो ही आएगा, ही को जब पजेसिव एडजेक्टिव की तरह यूज करेंगे तो हिज आएगा, और ही को जब एज एन ऑब्जेक्ट यूज करेंगे तो हिम का प्रयोग होगा। उसी प्रकार हु के समय में हम जब एज अ सब्जेक्ट यूज करते हैं तो हु आता है, पजेसिव के रूप में यूज करते हैं तो हुज आता है, और हुम का प्रयोग करते हैं जब ऑब्जेक्टिव के रूप में यूज करते हैं, करेक्ट। लेकिन यहां पर आपको ये बात ध्यान देनी है, हु या फिर हु या फिर हुज, ये तीनों का ही यूज आप हमेशा ह्यूमन बींग्स के लिए करते हैं।
Other than human beings, non living things के लिए आप बिल्कुल भी हु का यूज नहीं करते हैं। यहां पर आपने हुम का प्रयोग किया हुआ है जो, और उसका एंटीसीडेंट हमें दिखता है that is book. Antecedent हमें क्या दिख रहा है? बुक। बुक आपका एंटीसीडेंट है जो कि आपका नॉन लिविंग है और ह्यूमन बीइंग भी नहीं है, तो इसके लिए हुम का प्रयोग करना गलत है, करेक्ट है। यानी कि जो आपको एरर है वो आपके कहां पर हो जाएगी? थर्ड पार्ट में। तो सही जवाब इसका हो जाएगा this is the book which I wanted to buy. यहां हुम की जगह क्या हो जाएगा? Which I wanted to buy या that I wanted to buy. ठीक है, तो हुम का प्रयोग नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि आप हु या फिर हुम का प्रयोग, हुज का प्रयोग किसी ह्यूमन बींग्स के लिए करते हैं। यहां पर एंटीसीडेंट आपका बुक है, उसके लिए यहां पर प्रयोग नहीं कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है बाय दिस टाइम टुमारो, लिखता है by this time tomorrow I dash the work assigned to me. By this time tomorrow, आप एक बात देख सकते हो, टुमारो की बात करता है। जब टुमारो की बात कर रहा है यानी कि यहां पर ये फ्यूचर प्लान्स की बात कर रहा है। जब फ्यूचर प्लान की बात कर रहा है तो आप यहां पर ऑप्शंस देख सकते हो, will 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 लिखता है, that is very good, यानी कि विल का प्रयोग ही होना है क्योंकि फ्यूचर की बात हो रही है। आगे की बात करें तो आप यहां पर ऑप्शन को देखो तो आपको दिखता है कि will be done लिखा हुआ है। Will be done का प्रयोग कब होता है? विल के साथ में बी और वर्ब थर्ड कब होता है बच्चा? बताइए जल्दी से कमेंट में मुझे बताइए, विल के साथ बी और वर्ब थर्ड का यूज कब होता है? विल के साथ बी और वर्ब थर्ड का यूज होता है कब? जब ये होता है passive form, passive voice of future indefinite, correct. Will have did, देखो डू की तीन फॉर्म होती है बच्चों, do, did और डन। Do, did और डन। और आपको मैं बता दूं हैव के साथ में हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, ठीक। अगर थर्ड फॉर्म आती है तो that is done, यानी कि डिड नहीं हो सकता, इस ऑप्शन को आप हटा सकते हो। यहां विल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज हुई है which is correct, have के साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज हुई है which is correct. अब मुझे जल्दी से ये बता दो, will have plus verb third, will have plus verb third ये कब यूज होता है बच्चों? ये यूज होता है आपका फ्यूचर परफेक्ट टेंस में, ठीक है, फ्यूचर परफेक्ट टेंस में। यहां पर लिखा हुआ है आपका will do. Will do कब यूज होता है आपका? ये होता है फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस में, ठीक है। और will be done, will be done होता है आपका पैसिव वॉइस में। कह रहा है I dash the work assigned to me, I will be done. देखिए पहली चीज तो आप यहाँ पे बेसिक रूल ये देख लो, अगर आप पढ़ रहे हो तो आपको इतना पता होना चाहिए कि by this time plus time यदि लिखा हुआ है, यदि वाक्य में इसका प्रयोग है तो सेंटेंस हमेशा हमारा परफेक्ट टेंस में आएगा, फ्यूचर, और यहाँ पे फ्यूचर की बात है तो फ्यूचर परफेक्ट टेंस में आएगा, इसलिए यहाँ पर ये डाउट खत्म हो जाता है और इसलिए आंसर हमारा will have done ही आएगा, इसमें कोई डाउट होना नहीं चाहिए। इसलिए सिंपली आंसर हो जाएगा by this time tomorrow I will have done the work assigned to me. ठीक, मतलब <clears throat> बेसिक सा रूल है, फ्यूचर परफेक्ट टेंस में आप will have plus verb third का यूज करते हैं। फ्यूचर परफेक्ट टेंस का यूज कब करते हैं, बाय दिस टाइम टुमारो, इस तरीके का प्रयोग जब होता है तो ऐसा आप करते हैं। इसके अलावा यदि आप मान लीजिए नहीं भी समझ आ रहा था तो दूसरे तरीके ये हैं कि will do अगर आप यूज करो by this time tomorrow I will do the work assign to me, ये नहीं हो सकता। फ्यूचर पर इंडेफिनिट टेंस का प्रयोग सामान्य फ्यूचर की एक बात को कहने के लिए किया जाता है, जैसे कि कल मैं पढ़ाऊंगा, I will teach tomorrow, simple. इसमें टाइम का कोई जिक्र नहीं है, जब भी टाइम का जिक्र होगा तो परफेक्ट टेंस आ जाएगा। ये वाला प्रयोग इसलिए नहीं हो सकता है क्योंकि वाक्य हमारा एक्टिव में है, जो सब्जेक्ट है हमारा आई, वो काम करेगा, वो करेगा, वो काम करेगा ना, आई ही तो काम करेगा, यानी कि सब्जेक्ट हमारा एक्टिव है। यदि सब्जेक्ट हमारा एक्टिव है तो वाक्य का जो फॉर्मेशन होगा वो एक्टिव सेंस में होगा, इसलिए ये भी <clears throat> नहीं होगा। सिंपल बात है, बाय दिस टाइम टुमारो का प्रयोग हुआ है इसलिए यहाँ पर फ्यूचर परफेक्ट टेंस का यूज होगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है <clears throat> आपको इसमें <clears throat> एक्टिव वॉइस बनाना है इस सेंटेंस का। लिख रहा है by whom were you taught English grammar and composition. तो बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है, मतलब ये वैसा क्वेश्चन है जो आपको कोई भी व्यक्ति, कोई भी टीचर <clears throat> जब एक्टिव पैसिव पढ़ाता है तो सबसे पहला एग्जाम्पल आपको यही कराता है। एक चीज आप यहाँ पर देख सकते हो, मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था, हु का प्रयोग आप करते हो सब्जेक्ट के रूप में, हुज का प्रयोग करते हो आप पजेसिव के सेंस में, और हुम का प्रयोग करते हो आप ऑब्जेक्ट के सेंस में। ठीक है, और बाय आपका बच्चों होता है प्रीपोजिशन, <clears throat> और बेसिक हमारा रूल होता है कि प्रीपोजिशन के बाद में आप हमेशा ऑब्जेक्टिव केस का प्रयोग करते हो। जो बच्चे मुझसे पढ़े हुए हैं वो सब जानते होंगे, मैंने ये सारी चीज़ें आपको पढ़ा रखी है जहाँ पे भी आपने पढ़ा है। तो बाय हमारा हो जाता है प्रीपोजिशन और उसके बाद आता है हमारा ऑब्जेक्टिव केस, और हु का ऑब्जेक्टिव केस होता है हुम, इसलिए यहाँ पर हुम का प्रयोग होता है, है ना। तो <clears throat> अब हमारा ये सब्जेक्ट बन जाएगा क्योंकि हमारा ये एक्टिव बनाना है हमें, तो एक्टिव बनेगा, सब्जेक्ट बनेगा तो हो जाएगा हु, हु, हुम नहीं होगा, हु हो जाएगा, करेक्ट।
सब्जेक्ट हमारा जब हु होता है और यहाँ पर लिख रहा है वर you taught, correct, यहाँ पर लिखता है वर you taught, was और वर के साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म कब आती है? वॉज और वर्ब के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म कब आती है? पूरी अंग्रेजी में वॉज और वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म सिर्फ एक कंडीशन में आती है, वो तब जब हम पास्ट इंडेफिनिट टेंस का पास्ट इंडेफिनिट टेंस का पैसिव बनाते हैं। जब हम पास्ट इंडेफिनिट टेंस का पैसिव बनाते हैं तो वॉज और वर्ब की थर्ड फॉर्म, वॉज और वर्ब के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। यानी कि जब हम इसका एक्टिव बनाएँगे तो कौन सा टेंस यूज होगा? That is past indefinite. Past indefinite में क्या होता है? वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज होती है, करेक्ट। यानी कि यहाँ पर इन्होंने हैड टॉट लिख रखा है, गलत है, यहाँ हुम लिख रखा था इसलिए गलत हो गया, यहाँ इसलिए गलत हो गया। यहाँ पर इन्होंने हैज टॉट लिख रखा है, पास्ट इंडेफिनिट में हैज का प्रयोग नहीं होता है, वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग होता है, इसलिए ये तीन आपके ऑप्शंस गलत हो गए। तो आंसर हमारा क्या बचा? पहला, that is who taught you English grammar and composition, ठीक है, who taught you English grammar and composition, ठीक, कोई दिक्कत? चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। अगला सवाल इन्होंने पूछा था, select the option that expresses the given sentence in indirect speech. तो देखो एक सवाल डायरेक्टिव पैसिव का हो गया, दूसरा सवाल डायरेक्ट इनडायरेक्ट का हो गया। अच्छा एक चीज और है कि जैसे सी एच एस एल में उन्होंने कुछ, अ, एक्टिव पैसिव या शायद नरेशन नहीं पूछा था, तो कई बार बच्चों ने, कई लोगों ने यूट्यूब पे वीडियो बनाकर ये भी बता दिया कि अब आपको ये पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये टॉपिक पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो एक बात ध्यान रखो कि सिलेबस में तुम्हारे सब है बच्चे, इसलिए पढ़ो सब। ये मत करो कि नहीं यार, अ, सी एच एस एल में एक्टिव पैसिव नहीं पूछा है तो यहाँ नहीं पूछेगा। पूछ लेगा, अगर, अगर पूछ लेगा तो तुम्हारा एक क्वेश्चन गलत होगा, तीन नंबर जाएगा, गलत अटेम्प्ट करोगे तो चार नंबर जाएगा, है ना। तो ये मत करो कभी कि हम ऐसे कर लेंगे, नहीं, जितना है सिलेबस में जो कुछ है वो पढ़ के जाओ, ठीक है। जितनी चीजें सिलेबस में दी जाती हैं आप हमेशा पढ़ के जाइए, आप खुश रहेंगे। नहीं पढ़ के जाओगे एक सवाल आ जाएगा, गलत करके आ जाओगे, लाखों लोग तुमसे आगे हो जाएँगे एक सवाल पर, ठीक है। चलो इसमें आपसे इनडायरेक्ट स्पीच पूछा है। क्वेश्चन है he said two and two make four, two and two make four. यहां पर लिखता है सेड, आपने पता है आप, ये है आपका रिपोर्टिंग वर्ब, रिपोर्टिंग वर्ब को आप प्रेजेंट में नहीं बदल दोगे, सेड सेड में ही रहेगा, सेड सेड सेज नहीं हो सकता, करेक्ट। इस ऑप्शन को देखिए, he said that, he said that, two and two make, यहां लिख दिया इन्होंने मेड फोर, यहां लिखा मेक फोर। अब यहां पर कैच क्या है, इस सवाल में गलती ये हो सकती है आपसे कि आपने देखा कि रिपोर्टिंग वर्ब हमारी सेड है, रिपोर्टिंग वर्ब हमारी पास्ट में है, तो आपने रिपोर्टिंग स्पीच को भी पास्ट में बदल दिया। ऐसा आप कर सकते हैं, ये गलती हो सकती है, लेकिन ऐसा नहीं होगा। सिंपली इस सवाल में आपका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा थर्ड। क्यों होगा? क्योंकि यहां पर आप मेक को मेक ही रखोगे, क्योंकि आपका सिंपल कंसेप्ट होता है यूनिवर्सल ट्रूथ, जिसमें कि आपके हिस्टोरिकल फैक्ट्स, मैथमेटिकल फैक्ट्स, अब टू एंड टू दो चार, दो और दो चार होता है, इसमें कुछ मतलब ये आज भी सही है, कल भी सही होगा, परसों भी सही होगा, इसमें बदलने वाला नहीं है कुछ। इसलिए टू एंड टू मेक फोर हो जाएगा, आंसर आपका थर्ड हो जाएगा, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इस सवाल से आप ये देख सकते हो, इन दो सवालों से, एक आपने एक्टिव पैसिव का सवाल देखा जिसमें ssc ने आपसे हु वाला कंसेप्ट पूछा, यहां पर आपने देखा तो आपने यूनिवर्सल ट्रूथ का कॉन्सेप्ट पूछा, यानी कि आप ये देख सकते हो कि सवाल ज्यादातर कहां से बनता है, एक्सेप्शन वाले रूल से ज्यादा सवाल बनता है, क्योंकि वो चीजें थोड़ा सा याद करना मुश्किल भी होता है बट आसान भी होता है कि वहां पे आसान से आसानी से ध्यान भी पहुंच सकता है, है ना। चलो क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे कह रहा है आपको इस ईडियम का मीनिंग बताना है। जैसा कि मैंने कहा कि ईडियम पूछने का एक सेट फॉर्मूला अब नहीं है, अलग-अलग तरीके से ssc ईडियम पूछ रहा है। इस सवाल में बाइट द बुलेट लिखा हुआ है और बाइट द बुलेट ईडियम का आपको मीनिंग बताना है। कह रहा है Jack and Jill went up the hill to fetch a pail of water, ये आपको इसमें मीनिंग क्या इसमें सही बैठता है। The children played in the park on a sunny day, इसमें ईडियम बैठता है। The chef prepared a delicious meal for the guest, इसमें सही मीनिंग बैठता है। और despite the pain Sara decided to go ahead with the surgery, इसमें सही मीनिंग बैठता है। आपको इसमें सही मीनिंग बताना है कि which, which option has the correct meaning of this particular sentence. आपको बताना है बाइट द बुलेट। देखो अब अगर आप एक सिंपल सी, मैं देखो एक दो तीन चीजें आपको बताता हूँ। कभी भी ना ईडियम आपके पूछा जाए, जैसे अभी तो देखो थोड़ा अलग तरीके से पूछ रहा है, बट अगर जैसे ईडियम का कभी भी ssc आपसे मीनिंग पूछे तो ना चार में से उस ऑप्शन पे ध्यान दिया करो जिसमें सबसे ज्यादा मीनिंग लिखा हो, जिसमें सबसे ज्यादा मीनिंग लिखा हो तो जनरली वो ऑप्शन होता है। बाइट द बुलेट का मीनिंग क्या होगा? बुलेट क्या है? पीतल है, ठीक है। बुलेट को तुम्हें चबाना पड़े तो क्या ये आसान काम है या मुश्किल काम है? मुश्किल है। बुलेट को बट चबाना मुश्किल काम है ना। अब Jack and Jill went up the hill to fetch a pail of water, इसमें कुछ भी कुछ खास नहीं कह रहा है वो। The children played in the, इसमें क्या है तो फैक्ट सिंपल बता रहा है, इसमें कुछ भी ऐसी सिचुएशन आई नहीं रही है जिसमें हम मीडियम यूज कर सकें। The chef prepared a delicious meal for the guest, इसमें भी कुछ ऐसी सिचुएशन नहीं आ रही है। इस सेंटेंस में जरूर एक सिचुएशन है जहां पे पेन के बावजूद सरा ने सर्जरी कराई, यानी कि उसने क्या किया, she bite the bullet. तो सिंपली आंसर हो जाएगा हमारा फोर्थ।
Bite the bullet. Dodge the bullet मतलब डॉज करना मतलब ऐसे झुकना, तो बुलेट जा रही थी डॉज कर रहे हैं यानी बाल बाल बचना, ठीक है। तो bite the bullet to do something unpleasant और पेनफुल because it is necessary. तो बाइट द बुलेट का मतलब क्या हो जाता है? टू do something unpleasant और painful because it is necessary, क्योंकि ये आवश्यक है। इसलिए इसका आंसर हो जाएगा despite the pain Sara decided to go ahead with the surgery. ठीक, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 कहता है the given sentence has an error, choose the option that corrects the error, यानी सेंटेंस इंप्रूवमेंट का क्वेश्चन है। लिखता है throw a rounder stone to create ripples in the water. Throw a rounder stone to create create ripples in the water. अब बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, देखो इस सवाल में लिखता है throw a rounder stone to create ripples in the water. Stone, उसके आगे लिखता है राउंडर आर्टिकल ए, यानी कि स्टोन हो गया आपका नाउन, फिर यहां पर नाउन के आगे जो भी आता है वो क्या हो जाता है, एडजेक्टिव। ठीक है, ये कैसा एडजेक्टिव है, राउंडर, शेप बताने वाला एडजेक्टिव है, है ना। और यहां पर इन्होंने क्या यूज किया है, इसका कंपैरेटिव डिग्री यूज किया है। कंपैरेटिव डिग्री का प्रयोग कब होता है? कंपैरेटिव डिग्री का प्रयोग होता है जब आप दो चीजों में कंपैरिजन करते हो, और जब दो से ज्यादा में कंपैरिजन करते हो तब आप यूज करते हो सुपरलेटिव डिग्री का यूज, है ना। तो सिंपल सी बात है। दूसरी बात, जब हम एडजेक्टिव की क्लास में पढ़ते हैं तो हम ये पढ़ते हैं वहां पर कि कुछ आपके ऐसे एडजेक्टिव्स होते हैं जो कि नॉन ग्रेडेबल एडजेक्टिव्स होते हैं, जैसे कि आपका यूनिक, है ना, यूनिक हो गया, आपका कंप्लीट हो गया, आपका यूनिक हो गया, इसी प्रकार आपका सीनियर, जूनियर, इसके अलावा शेप बताने वाले जैसे राउंड, स्क्वायर, ये जितने भी एडजेक्टिव्स होते हैं इनकी डिग्री नहीं फॉर्म होती है, इनकी फर्दर डिग्री फॉर्म नहीं होती है। तो जब इनकी डिग्री फॉर्म नहीं होगी, परफेक्ट, तो जब इनकी डिग्री फॉर्म नहीं होगी तो ये राउंड का राउंडर कैसे हो जाएगा, यानी कि जो एरर है वो इसी पार्ट में हो गई। ठीक, कह रहा है throw the roundest stone, again roundest नहीं होगा, राउंड मोर और डबल कंपैरेटिव तो कभी भी नहीं होगा, मोर राउंड भी नहीं होगा। आंसर सिंपली क्या हो जाएगा, third, throw a round stone to create ripples in the water. Simple, कोई दिक्कत, सिंपल सी बात है। शेप बताने वाले शब्द एडजेक्टिव्स के साथ में आप डिग्री का प्रयोग नहीं करते हैं। एडजेक्टिव चैप्टर का ये क्वेश्चन आपका यहां पर आपको मिलता है।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सेलेक्ट the option. देखो धीरे धीरे जैसे कई बार आपको लगता है कि ssc यहाँ से ज़्यादा पूछ रहा है, वहाँ से ज़्यादा पूछ रहा है, ssc सब पूछ लेता है धीरे धीरे इधर उधर से करके। ठीक है, कुछ टीयर वन में पूछ लिया, कुछ टीयर टू में पूछ लिया, कुछ किसी शिफ्ट में पूछ लिया, कुछ किसी शिफ्ट में पूछ लिया, इसलिए पूछ सब लेता है। तो इस चक्कर में मत पड़ो कि इस फलाने चैप्टर से ज़्यादा आता है, ढिमाके से कम आता है, सब पढ़ना है, ये ध्यान रखो। Select the option that expresses the given sentence in active voice. Again आपसे एक्टिव पूछ रहा है। The award was presented, अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था क्या कि अगर आपके सेंटेंस में वॉज या फिर वर के साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग होता है, वॉज या फिर वर्ब के साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज होता है, तो वो सेंटेंस हमेशा किसकी पैसिव वॉइस होता है, पैसिव ऑफ आपका पास्ट इनडेफिनिट हो जाता है, है ना। ठीक, यदि ऐसा है आपका तो फिर वॉज और वर्ब इसका जब आप एक्टिव बनाओगे तो पास्ट इंडेफिनिट के एक्टिव में क्या होता है, वर्ब की सेकंड फॉर्म, है ना। तो आपको इसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म देखनी है। यहाँ पर लिखा है वॉज प्रेजेंटिंग, गलत है। The director presented the award to her, she presented the award to the director, the award presented to her by the director. तो देखो अगेन ये आपको एक्टिव बनाना है तो डायरेक्टर जाएगा आगे, है ना, बाय के बाद जो आया है वो आगे चला जाएगा, यानी कि ये वाला ऑप्शन तो गलत हो गया, ये वाला ऑप्शन ऐसे ही गलत हो गया। इसके बाद बाय के बाद क्या लिखा हुआ था, डायरेक्टर, यानी सब्जेक्ट हमारा क्या बनेगा, the director presented the award to her. Answer हो जाएगा हमारा फोर्थ। ठीक है, कोई दिक्कत, क्लियर? <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। कहता है आपको इसमें आपको फिल इन the blanks करना है, सिनोनिम भरना है आपको ट्रिवियल का। The authority refuse to pay any heed to the demands dash made by the workers. आपको सिनोनिम फिल करना है, ध्यान से रखिए, ऐसे क्वेश्चन पे जरूर एक बार ध्यान दे लिया करो कि क्या क्वेश्चन में सिनोनिम ही लिखा है, एंटोनिम तो नहीं लिखा है। इस तरीके की गलतियाँ अक्सर देखने को मिलती हैं। तो आपसे यहाँ पर ट्रिवियल का सिनोनिम पूछता है। ट्रिवियल का मतलब हो जाता है आपका ट्रिफल, मतलब तुच्छ, अनइम्पॉर्टेंट। ठीक, मैजेस्टिक मतलब हो जाता है भव्य, बहुत अच्छा। कंसीटेड मतलब घमंडी। इडियोटिक मतलब मूर्खतापूर्ण। इनसिग्निफिकेंट, सिग्निफिकेंट मतलब इंपॉर्टेंट, इनसिग्निफिकेंट मतलब गैर इंपॉर्टेंट, जो आवश्यक ना हो। तो the authority refuse to pay any heed to the dash demands, आपको ट्रिवियल का सिनोनिम भरना है तो आंसर हो जाएगा हमारा insignificant demands made by the workers.
ठीक है, insignificant demands made by the workers is the correct answer. ठीक, तो आंसर आ जाएगा यहाँ पर थर्ड। इसमें कुछ खास नहीं था और सिंपल सा ही वर्ड यहाँ पे पूछा गया है। अगला कह रहा है आपको the students eagerly their awaited, the students eagerly their awaited results. आपको ग्रामेटिकली करेक्ट बनाना है सेंटेंस को। तो the students their eagerly awaited result, the students eagerly awaited their results, the student the awaited eagerly students. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है आपका, I think आप सब लोगों ने अब तक कर लिया होगा। देखो यहाँ पर the students, ये आपका नाउन है तो ये आपका सब्जेक्ट हो गया, ठीक है, और आपका दियर, दियर आपका पजेसिव एडजेक्टिव है, तो इसके बाद आएगा नाउन आपका, जो कि क्या है, रिजल्ट्स, यानी कि दियर रिजल्ट्स लिखा होना चाहिए, ठीक है। तो पहला तो हटा देते हैं, ये इसलिए हट गया, ठीक है, दियर ईगरली नहीं हो सकता, दियर रिजल्ट्स ही होगा। अवेटेड आपका वर्ब है, तो ये आपका आ जाएगा स्टूडेंट्स के बाद। The students eagerly awaited their results, the eager the sorry the awaited eagerly students, ये भी अवेटेड the awaited नहीं हो सकता, बिल्कुल ही गलत हो जाएगा। ईगरली अवेटेड द स्टूडेंट्स, ये भी गलत हो जाएगा। सिंपली आंसर हमारा हो जाएगा second, the students eagerly awaited their results. इसमें कुछ खास नहीं था, सिंपली आपको सही सेंटेंस फॉर्म करना था, जो कि आपको पढ़ के ही दिख जा रहा है कि ये वाला होगा। कारण मैंने आपको बता दिया, दियर रिजल्ट्स आएगा पहली चीज तो, यहाँ पर ईगरली अवेटेड द स्टूडेंट्स, सब पहले सब्जेक्ट आएगा ना, सब्जेक्ट क्या है, द स्टूडेंट्स, यहाँ पे द अवेटेड ईगरली थोड़ी हो सकता है, अवेटेड तो वर्ब है, द के बाद कैसे आ जाएगा, तो आंसर आपका सेकंड हो जाएगा, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत तो नहीं, सिंपल। देखो इसमें क्या है, ये आपका हो गया नाउन, ये आपका हो गया एडवर्ब, ठीक, ये आपका हो गया वर्ब, ये हो गया आपका पॉजिटिव एडजेक्टिव, ये हो जाएगा आपका नाउन, ठीक है, कोई दिक्कत? चलो आगे बढ़ते हैं। Everyone should respect those parents, teachers and elders. Subject है हमारा एवरीवन और यहाँ पर आपने यूज किया those. Those का मतलब हो गया कि वो वाले, कौन वाले? बेसिकली वो कहना ये चाह रहा है कि एवरीवन शुड रिस्पेक्ट हिज, अपने पेरेंट्स, अपने पेरेंट्स की रेस्पेक्ट करनी चाहिए, अपने टीचर्स की और अपने से बड़ों की, करेक्ट। तो जब सब्जेक्ट हमारा एवरीवन होता है तो ध्यान ये दीजिए दोज नहीं होता है। अगर ये सेंटेंस को ना यहाँ पर इस तरीके से भी लिखता दियर, तो भी ये गलत होता है। एवरीवन शुड रिस्पेक्ट दियर नहीं होगा, एवरीवन शुड रिस्पेक्ट हिज होगा। दियर भी गलत है, everyone should respect his parents, teachers and elders, ये ध्यान रखना क्योंकि ये गलती आपसे हो सकती है। एरर आपका पहले पार्ट में हो जाएगा, करेक्शन यहाँ दोज की जगह दियर नहीं होगा, क्या हो जाएगा, his. Everyone should respect his parents, teachers and elders, ठीक।
चलिए, एक्सेस डिनाइड, आपको इसका पैसिव वॉइस बनाना है। बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन था, ssc ने पूछा भी था and it was one of the controversial questions of SSC CGL 2023 के टीयर 2 का। सवाल है एक्सेस डिनाइड, ऑप्शन है आपके let the access be denied, access is being denied, access has been denied और let it known that access will be denied. तो देखो दो तीन चीजें। पहली चीज इसमें let it be, अब देखो इस तरीके के सवाल में आपको देखो पहली बात तो इसका किसी भी सवाल में ssc के आपको कभी भी अपना दिमाग नहीं लगाना है, जो ssc ने दिया है आपको वो करना है। मतलब चार ऑप्शंस में से आपको एक चूज करना है, ठीक है, चार ऑप्शंस में से आपको एक ऑप्शन करेक्ट चूज करना है, ठीक। Let it be known that access will be denied, क्या मतलब है? यहां पर इन्होंने फ्यूचर बना दिया, फ्यूचर बनाने का तो कोई मतलब है नहीं, तो ये तो हटा ही दो आप, ठीक। इस सवाल को देखो, access is being denied, is being, is के साथ में बीइंग प्लस वर्ब थर्ड कब आता है? ये आता है जब आप प्रेजेंट कंटिन्यूअस का पैसिव बनाते हो। क्या ये वाक्य प्रेजेंट कंटिन्यूअस में दिख रहा है? नहीं, तो ये हटा दो। यहां पर लिखता है access has been denied, has के साथ में बीन प्लस वर्ब थर्ड कब आता है? जब, जब आपका, ये तब होता है जब आपका प्रेजेंट परफेक्ट का आप पैसिव बनाते हो। क्या आपको ये सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट में दिख रहा है? नहीं दिख रहा है, तो ये भी हटा दो। अब मुझे ये बताओ, चार में से तीन गलत हो जाते हैं तो आंसर क्या हो जाता है? पहला। तो आंसर हमारा क्या हो गया? Let the access be denied. इसमें कई लोगों को डाउट था, कई लोगों ने सवाल किया, बट ये आंसर सही है। क्यों सही है? आपका जो सेंटेंस है वो इंपरेटिव सेंटेंस है और इंपरेटिव सेंटेंस का पैसेज लेट से बनता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो let the access be denied ये सही जवाब हो जाएगा। एंड अगेन चार में से तीन यदि गलत हो तो मोस्ट अप्रोप्रिएट वाले को आंसर मार्क किया जाता है, ठीक है। एक्सक्यूज मी, ठीक, आगे बढ़ते हैं। This is the challenge task that I have encountered encountered. आपको यहाँ पर Excuse me, excuse me. कह रहा है select the most appropriate option in the superlative degree that can substitute the underline segment. आपको सुपरलेटिव डिग्री लगानी है, ठीक। मोस्ट चैलेंजिंग, चैलेंजिंग तो सुपरलेटिव होता नहीं है, मोर चैलेंजिंग में सुपरलेटिव नहीं होता है, मच चैलेंजिंग में सुपरलेटिव नहीं होता है। सुपरलेटिव क्या होता है? मोस्ट चैलेंजिंग। तो सिंपल आंसर हो गया पहला, this is the most challenging task I have ever encountered. Question number 15, आपको इसमें एरर बतानी है। कह रहा है they were married happily before she quit her job. They were married happily before she quit her job, ठीक है। तो इसमें आपको एरर बताना है किस पार्ट में एरर है। They were married happily before she quit her job, इसमें आपको एक पार्ट में एरर है, आपको बताना है किस पार्ट में एरर है। तो देखिए दे आपका प्लूरल है, वर का प्रयोग हुआ है, करेक्ट है। वर मैरिड लिखा हुआ है <clears throat> तो मैरिड यानी वर के साथ में वर्ब थर्ड का प्रयोग होता है जब आप सेंटेंस को पैसिव में लिखते हो <clears throat> past indefinite में, कोई दिक्कत नहीं। Happily before she quit her job, तो यहाँ पर जो एरर है वो हो जाता है, देखो हैप्पी आपका क्या है, हैप्पी आपका एडजेक्टिव है और हैप्पीली क्या है, एडजेक्टिव में यदि एल वाई लगता है तो बनता है एडवर्ब, तो हैप्पीली आपका क्या है, एडवर्ब, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर हो जाएगा they were happily married before she quit her job, तो इसलिए जो एरर हो जाएगी वो आपके पार्ट बी में हो जाएगी, यहाँ पर हैप्पीली मैरिड जो है सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए, dash that thought it will be a great idea someday. Dash that thought it will be a great idea someday. Hold to, hold on, hold against और होल्ड ऑन टू, ठीक है। होल्ड टू हो जाता है टू रिमेन लॉयल और फेथफुल टू समथिंग और टू अबाइड बाय it, यानी किसी नियम का पालन करना या किसी के साथ लॉयल रहना। जैसे she held to her resolutions, यानी कि उसने जो भी रेजोल्यूशन लिए थे, जो भी निर्णय लिए थे, जो भी निश्चय किए थे, उनको अच्छे से फॉलो किया। होल्ड ऑन मतलब वेट या फिर रुकना, तो यहाँ पे रुकने के लिए है। होल्ड अगेंस्ट मतलब to use something as a reason to have a bad opinion of something. तो I have, I have not held anything against you, यानी कि मेरे अंदर तुम्हारे विरुद्ध कोई विचार नहीं है। तो किसी के विरुद्ध कोई विचार रखने के लिए आता है होल्ड अगेंस्ट। और होल्ड ऑन टू मतलब होता है टू ग्रेस्प और clinch to something for support और स्टेबिलिटी, किसी चीज को पकड़ के रखना, टू ग्रेस्प किसी चीज को पकड़ के रखना फॉर सपोर्ट या उस चीज के लिए, तो that is आपका होल्ड ऑन टू। तो सिंपली यहाँ पर आंसर आपका होल्ड ऑन टू हो जाएगा, होल्ड ऑन नहीं होगा, ठीक है। होल्ड ऑन होता है वेट करना, होल्ड ऑन जो अपन खेलते थे ना, जैसे बचपन में गेम्स खेलते थे तो कहते हैं होल्ड ऑन, होल्ड ऑन, तो होल्ड ऑन मतलब वेट करने के लिए है, पकड़ के रखने के लिए आपका हो जाएगा hold on to. Hold on to, hold on to का मतलब हो जाता है टू ग्रेस्प और क्लिंच टू समथिंग और फॉर सपोर्ट और स्टेबिलिटी। ठीक है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा आपका hold on to. Hold on to that thought, यानी कि उस थॉट को पकड़ के रखिए, रोक कर रखिए। He is taller and most handsome than his friends. आप एक चीज देख सकते हो, यहाँ पर टॉलर का प्रयोग किया है, that is comparative degree. फिर यहाँ पर इन्होंने मोस्ट का प्रयोग किया है, that is superlative degree. और फिर यहाँ पर इन्होंने then का प्रयोग किया है और फिर his friend लिखा है, यानी कि ही का कंपैरिजन his friend से हो रहा है। यानी कि आप जब दो चीजों का कंपैरिजन करते हो तो आप यूज करते हो किसका, कंपैरेटिव डिग्री का, है ना। ठीक, दूसरी बात, अगर आप एंड से दो एडजेक्टिव्स को जोड़ते हो तो दोनों ही एडजेक्टिव सेम डिग्री में होने चाहिए। यहां पर ये कंपैरेटिव डिग्री में है, ये सुपरलेटिव डिग्री में है, जो कि गलत है। सही क्या हो जाएगा, मोर। ठीक है, सो, अ, यहाँ पर आप वेरी मोर नहीं आएगा, the more नहीं, the most नहीं, आंसर फोर्थ हो जाएगा। He is taller and more handsome than his friends. Next, she vacillates a lot while making any decision. तो आपको इस सवाल में, अ, यहाँ पर select the given sentence has an error which has been underlined. The underlined word is given as an option with some changes. Select the option rectifies the error. तो आपको यहाँ पर वैसिलेट की स्पेलिंग में करेक्शन करना है, the vacillate की स्पेलिंग में करेक्शन करना है। ठीक है, तो वैसिलेट में यहाँ पर जो लिखा हुआ है that is वैक्सीलेट, यहाँ पर डबल सी लगाया हुआ है, वैक्सीलेट नहीं होता है। वैसिलेट की स्पेलिंग में डबल सी का प्रयोग नहीं होता है और ना ही एस का प्रयोग होता है। ठीक है, ना ही डबल सी आता है ना ही एस आता है। आंसर हो जाएगा fourth, that is vacillates. Double L का प्रयोग होता है, V A C I double L A T E S, vacillates. She vacillates a lot while making any decision. Ashoka was not only a great warrior but also a very wiser ruler. Again आप देखो तो इस पूरे चैप-, मतलब पेपर में एडजेक्टिव से बहुत एरर आई हैं। मतलब I think this is the third और फोर्थ क्वेश्चन जो कि हम एडजेक्टिव्स का देख रहे हैं। तो आप इस सवाल में देख रहे हो कि not only a great warrior but also a very wiser ruler लिखा हुआ है। वाइज होता है आपका, इन्होंने ई आर लगा के उसे कंपैरेटिव बनाने की कोशिश की है।
है ना, जो कि गलत है। वाइजर नहीं होगा, सिंपली क्या होगा, वाइज। कंपैरेटिव का प्रयोग तब करेंगे जब दो में से दो लोगों में कंपैरिजन हो, जो कि है नहीं। वाइजर सुपरलेटिव के लिए होता है, मोर वाइज भी नहीं होगा, आंसर हो जाएगा wise. Ashoka was not only a great warrior but also a very wise ruler. तो आंसर आ जाएगा आपका थर्ड, ठीक है, wise ruler. Next, Robin watched as the smoke dash steadily from the chimney. ठीक है, Robin watched as the smoke dash steadily from the chimney. एक बात बताओ, धुआँ चिमनी से धीरे धीरे ऊपर की तरफ जा रहा होगा, है ना। वेंट, हंग, लेफ्ट या रोज। वेंट मतलब जाना, लेकिन धुआँ जाएगा, धुएँ के लिए धुआँ चल के तो जाएगा नहीं, तो वेंट चल के जाने के लिए होगा, ठीक है। हंग मतलब लटका देना, लटक नहीं रहा है। लेफ्ट मतलब कोई जा रहा है कि ही लेफ्ट यानी कि वो चला गया, लेकिन धुआँ धीरे धीरे ऊपर उठ रहा है, तो सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर आपका that is रोज। ठीक है, Robin watched as the smoke rose readily steadily from the chimney. तो Robin watched as the smoke rose steadily from the chimney will be the correct answer. Fourth is the right option. Next, he said I bought this book for my brother. He said comma inverted comma I bought this book for my brother. आपको इनडायरेक्ट स्पीच इसका बताना है। तो सेड हटे, सेड के बाद कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटेगा, आ जाएगा दैट। ठीक, ये पास्ट में है, ये कोई यूनिवर्सल ट्रूथ तो है नहीं। बॉट यानी कि past indefinite, past indefinite change हो जाएगा पास्ट में तो बनेगा पास्ट परफेक्ट, और पास्ट परफेक्ट के लिए क्या आता है, had plus verb third, correct. तो यहाँ पर आपने सी सेड ही बाय नहीं हो सकता, हैज नहीं हो सकता, बॉट नहीं हो सकता, आंसर हमारा एक ही बचा, that is he said that he had bought that book for his brother, simple. ठीक है, तो आपको एक चीज पकड़ लेनी है जो कि सब में ना हो, जैसे यहाँ हैड बॉट था, यहाँ बाय हैज बॉट, ये तीनों ही नहीं हो सकते, ऑप्शन हो गया पहला हमारा। ठीक है, next, the principal said to I comma inverted comma you are in charge of the admission cell. ये भी अगेन कोई आ, अच्छा, select the more most appropriate option in the direct speech. इसमें से कौन सा ऑप्शन डायरेक्ट स्पीच के लिए मोस्ट अप्रोप्रिएट है? जो भी खैर लिखा है ये कोई यूनिवर्सल ट्रूथ तो है नहीं। तो अब इस सवाल को देखें, the principal said to I लिखता है बच्चों, टू क्या होता है? टू होता है आपका प्रीपोजिशन, और हमने नाउन चैप्टर में पढ़ा है प्रीपोजिशन के बाद आता है ऑब्जेक्टिव केस, जो कि आई का ऑब्जेक्टिव केस होता है मी, करेक्ट। तो यदि आई का ऑब्जेक्टिव केस मी है तो टू के बाद क्या आना चाहिए? मी। तो टू आई नहीं हो सकता है, मी हो सकता है, मी हो सकता है, ठीक। The principal से मी, आपने कोई प्रीपोजिशन का यूज नहीं किया तो ये गलत है। सेड मी, अगेन आपने कोई प्रीपोजिशन का प्रयोग नहीं किया तो ये गलत है। बचा एक ही option, that is third. The principal said to me you are in charge of the admission cell. तो आंसर हो जाएगा हमारा थर्ड, ठीक है। Next, cinema provides the most universal entertainment. Again adjective, adjective adjective chapter पे ही क्वेश्चन है और सिमिलर क्वेश्चन राउंडर वाला था कि throw a rounder stone to create ripples in the, in the water, basically in water. तो अगेन यहाँ पर इन्होंने यूनिवर्सल के साथ में मोस्ट का प्रयोग किया है और यूनिवर्सल आपका कैसा है? यूनिवर्सल आपका नॉन ग्रेडेबल एडजेक्टिव है। तो नॉन ग्रेडेबल एडजेक्टिव के साथ क्या होगा? The most universal entertainment कह रहा है। नॉन ग्रेडेबल मतलब आप इसका ना ही कंपैरेटिव डिग्री बना सकते हैं ना ही सुपरलेटिव बना सकते हैं, क्योंकि यूनिवर्सल हो गया तो वो ऑटोमेटिकली ही सबसे सुपर हो गया है। अब सुपर के ऊपर क्या होगा? सुपर डुपर कुछ नहीं होता है, वो सिर्फ बॉलीवुड में होता है, ठीक है। तो सुपर ऑलरेडी अपना यूनिवर्सल है, that is at its peak, तो मोस्ट यूनिवर्सल नहीं होगा। Cinema provides the universal entertainment, ठीक है, मोर यूनिवर्सल नहीं होगा। एन यूनिवर्सल या अ यूनिवर्सल, अब ये एक सवाल आर्टिकल का हो जाता है। अब अगेन याद रखिए, अम्ब्रेला, अम्ब्रेला में जो यू का साउंड है अ, जब ये साउंड आता है तब आप एन का प्रयोग करते हैं, लेकिन यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी में जो यू का साउंड है तब आप ए का यूज करते हैं। तो इसलिए यहां पर आ यूनिवर्सल सही है, एन यूनिवर्सल गलत है। तो आंसर हो जाएगा cinema provides a universal entertainment, ठीक है। चलिए, you use an dash to steer a boat. अब आप इसमें से कौन से ओर का यूज करते हैं? O R E, A R E, O A R और और। और तो ये हो गया अथवा के सेंस में, तो ये तो नहीं होगा। आर आपकी हेल्पिंग वर्ब है, ठीक है, और और हो जाता है आपका अयस्क के रूप में, तो जो उसका सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा आपका O A R, that is O और। ये हो जाता है अयस्क ये आपका हेल्पिंग वर्ब, ये आपका अथवा। Use and steer a boat, चप्पू के लिए आ जाएगा ओर, ठीक है। You use an oar to steer a boat, ठीक है, O A R. Next, they want to live in first floor of this building. आपको इसमें एरर फाइंड करना है, किस पार्ट में एरर है। They want to live in first floor of this building, ठीक है। तो अब इस सवाल में इन्होंने दे के साथ में, दे आपका प्लूरल सब्जेक्ट हो गया, वांट का यूज हो रहा है जो कि आपका वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो गई, to live in first floor of this building. देखिए फ्लोर आपका क्या है, आपका नाउन, फर्स्ट आपका क्या है, दो तरीके के नंबर होते हैं, ये बात ध्यान दीजिए, बहुत आवश्यक है। पूछा गया है आपका आ, अभी यूपीएससी की तरफ से कोई एग्जाम हुआ था, मुझे नाम नहीं याद आ रहा एग्जाम का, स्टेनोग्राफर का कोई एग्जाम था, उसमें पूछा गया था। दो नंबर होते हैं आपका, एक होता है कार्डिनल नंबर और एक होता है आपका ऑर्डिनल नंबर, ठीक है। सिंपली ध्यान रखने का तरीका क्या है, सी फॉर कार्डिनल और सी फॉर क फॉर काउंटिंग। काउंटिंग किससे करते हो आप, one two three four, correct. O for ordinal और ओ फॉर ऑर्डर। ऑर्डर किससे बताते हो आप, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, है ना। तो counting number one two three four, ordinal number first second third fourth. अब यहां पर आपने ये क्या देख रहे हो, ये कैसा नंबर हो गया, ऑर्डिनल नंबर। जो बेसिक्स और एक और चीज आपको याद रखनी वो ये कि the plus O plus C plus noun, यानी कि सबसे पहले आएगा द, फिर आएगा ऑर्डिनल नंबर, फिर काउंटिंग नंबर, फिर कार्डिनल नंबर, फिर आपका नाउन। तो ऑर्डिनल नंबर आपका क्या है यहाँ पे, फर्स्ट, ठीक है। तो उसके पहले क्या आएगा, the, the. तो आंसर हो जाएगा they want to live in the first floor of this building. तो सही जवाब आपका यहाँ पर आ जाएगा फोर्थ पार्ट में, they want to live in the first floor of this building, ठीक है, क्लियर। तो ये ध्यान रखना है, ऑर्डिनल नंबर और कार्डिनल नंबर का आपको रूल ध्यान रखना है यहाँ पर, ठीक है, क्लियर। इसके अलावा इस क्वेश्चन में आप जब they live in first floor लिखा है, इन का भी यूज नहीं करते, they live on first, on the first floor हो जाएगा, ठीक है। They want to live on the first floor of this building, ठीक है। द का प्रयोग होगा, साथ ही साथ यहाँ पे ऑन का प्रयोग भी होगा, क्योंकि इन का यूज जो होता है वो आप एनक्लोज्ड स्पेसेस के लिए करते हो।
और आप बिल्डिंग के फ्लोर पे रहने की बात करो तो एनक्लोज्ड नहीं है, इसलिए आप यहाँ पे ऑन का प्रयोग करोगे, ठीक है। They want to live on the first floor of the building, in the first floor का प्रयोग नहीं होगा। <clears throat> आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट कहता है <clears throat> the speakers emphasis, the speakers emphasizes is on the present day problems that are being faced by ordinary men of <clears throat> India. इसमें आपको एरर बताना है। अगेन सिंपल सी बात है, स्पीकर्स <clears throat> देखो आपने यहाँ एम्फसाइजेस का यूज किया हुआ है, वर्ब है हमारी एम्फसाइज, <clears throat> ठीक, एम्फसाइज आपकी वर्ब है, वर्ब में आपने एस का यूज किया, ये कब होता है? जब सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर हो तो वर्ब के साथ में एस या फिर ईएस का यूज होता है। कब? जब वाक्य हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट में हो, है ना। तो इस सेंटेंस में जो आप देख रहे हो कि स्पीकर है और एम्फसाइजेस, आपने यहाँ अपोस्ट्रोफी एस का यूज किया। अपोस्ट्रोफी एस का यूज कब करते हैं? जब साथ में हमें कोई नाउन जोड़नी होती है और नाउन को हमें पोजीशन बताना होता है, इन that case हम यूज करते हैं। इसके बाद आपने वर्ब यूज की हुई है तो ये गलत है, यानी कि यहाँ पर आपको एम्फसाइजेस की कोई, इसकी अपोस्ट्रोफी एस की कोई जरूरत नहीं है। सिंपली हो जाएगा द स्पीकर एम्फसाइजेस, ओके थोड़ा सा कंफ्यूजन यहाँ पर ये नहीं होगा, हाँ चलो यहाँ तक बात ठीक है। ये प्रयोग तब करते हैं जब ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में होता है, लेकिन आगे क्या कर रहा है, the speakers emphasizes is on the present day, यानी इज का प्रयोग आगे वो कर रहा है, यानी कि ये सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट में है ही नहीं, तो हो जाएगा द स्पीकर्स एम्फसाइजेस नहीं होगा, ये आपका वर्ब है, इसकी जगह पे आपको नाउन का प्रयोग करना है, जो मैं अभी आपको बोला <clears throat> जो मैंने अभी आपको बोला कि आप नाउन, आप नाउन के साथ में अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग कब करते हो, जब आपको पोजीशन बताना होता है। ये पोजीशन कैसा होता है, नाउन ही होता है, एंड इन that case ये जो आपका नाउन है ये कैसे बिहेव करता है, पजेसिव एडजेक्टिव की तरह बिहेव करता है, ठीक है। तो the speakers emphasis is on the present day problems that are being faced by ordinary men of India, that is the correct formation. तो एरर जो है वो आपके पार्ट थ्री में होगा। कंफ्यूजन इसलिए क्योंकि बहुत ही ज्यादा ब्लेंडर कर रखा है, जो कि आपको पढ़ते ही समझ आ जाएगा, क्योंकि the speakers emphasizes is on the emphasizes तो वर्ब है, यहाँ पे नाउन की जरूरत है तो नाउन आएगा। The speakers emphasis is on the present day will be the correct answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा She was known for her ability to communicate effectively and express her, hers, herself clearly in writing and speaking. ठीक है, आपको इस सेंटेंस को पूरा, आ, जो है एक वर्ड से सब्सटीट्यूट करना है आपको, ठीक है, एक सब्सटीट्यूट करना है जो सेम मीनिंग रखता हो। She was known for her ability to communicate effectively and express herself clearly in writing and speaking, यानी कि वो बोलने में और लिखने में बहुत ही अच्छी, अपनी बात को बहुत ही अच्छे तरीके से रख पाती है। तो इनकोहेरेंस, रैम्बलिंग, मम्बलिंग और आर्टिकुलेशन, तो यहां पर आप देख पा रहे हो इनकोहेरेंस मतलब अस्पष्टता, कोहेरेंट मतलब स्पष्ट, इनकोहेरेंस मतलब अस्पष्ट, मम्बलिंग मतलब बुदबुदाना, ठीक है, रम्बलिंग मतलब भी वही। तो आंसर जो यहां पर आ जाएगा वो आएगा आर्टिकुलेशन। आर्टिकुलेशन का मतलब होता है अपनी बात को बहुत ही अच्छे तरीके से रख पाना। तो अपनी बात को बहुत अच्छे तरीके से रख पाना, अपनी बात को बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्रेस कर पाने के लिए जो शब्द यूज होता है वो आता है आपका आर्टिकुलेशन। इसलिए यहां पर आपका articulation is the correct answer here. ठीक है, तो articulation is the correct answer here. Articulation का मतलब होता है आर्टिकुलेट करना, अपनी बात को बहुत अच्छे तरीके से स्पष्ट रूप से रख पाना। ठीक है, इनकोहेरेंस अस्पष्ट, रैम्बलिंग भी बहुत ही कंफ्यूजिंग तरीके से अपनी बात को रखना, और मम्बलिंग मतलब बुदबुदाना। आंसर आ जाएगा हमारा थर्ड, दैट इज आर्टिकुलेशन। ठीक है, third is the correct answer. Rambling confusing तरीके से अपनी बात को रखना, लेंदी तरी-, लेंदी एंड कंफ्यूजिंग वे में रखना, इनकोहेरेंस अस्पष्ट, मम्बलिंग बुदबुदाना। There is a place of grains for grains in the backyard of the house. अब प्लेस फॉर ग्रेन्स को हम वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस में क्या कहते हैं? आर्काइव होता है जहां पर रिकॉर्ड्स रखे जाते हैं, ठीक। डॉर्मिटरी होता है जहां पर आपके धर्मशाला या जहां पे बहुत सारे लोग एक जगह पर रहते हैं एक बड़े से हॉल में। एपियरी और दो शब्द हैं आपके, कंफ्यूजिंग भी, कंफ्यूजन भी होता है, इसको ध्यान रखिए। एक होता है एवियरी और एक होता है एपियरी। एविया, एविया मतलब एवियरी मतलब एविएशन से रिलेटेड हो गया, एवियरी हो जाता है बर्ड्स जहां रखी जाती हैं, ठीक है। एवियरी, एविएशन, एविएशन मतलब बर्ड्स उड़ती हैं, और एपियरी होता है जहां पर बीज रखी जाती हैं। तो जहां पे बीज कलेक्ट की जाती हैं दैट इज एपियरी, और जहां पर आपके बर्ड्स कलेक्ट कर केज में रखे जाते हैं दैट इज आपका एवियरी, ठीक है। तो एपियरी हो गया आपका बीज के लिए। डॉर्मिटरी एक बड़ा सा हॉल जहां पे एक साथ लोग रहते हैं, ग्रेनरी अना, अनाज संग्रह करने वाला, आर्काइव रिकॉर्ड्स रखने वाला, एवियरी बर्ड्स, एपियरी बीज, ध्यान रखना है, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट हैं एंड ssc के फेवरेट रहे हैं, बहुत बार ssc ने पूछा है।
हाँ जी, the girl was dash as she was drenched in the rain. बारिश में भीगने के लिए आप ड्रेंच का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो, अ, बारिश में भीगने के लिए आप, अ, ड्रेंच का ही यूज करते हैं। The girl was tight, the girl was gold, the girl was bolt या the girl was cold. अगर आप बारिश में भीग जाओगे तो आपको जुकाम ही होगा। So the girl was cold as she was drenched in the rain. Simply answer आ जाएगा आपका कोल्ड। नेक्स्ट, <clears throat> ये आपका, अ, जो क्वेश्चन है ये आपका है क्लोज टेस्ट का क्वेश्चन। आपको पैराग्राफ पढ़ना है और उसमें से आपको आंसर बताना है, ठीक है। तो एक बारी आप वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन पढ़ लीजिए और फिर अटेम्प्ट करिए, उसके बाद हम इसको डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन कहता है the ongoing fight for social justice and equality continues to be a significant global dash, dispersion, drift, divergence या फिर focus. Movements advocating for racial, gender and LGBTQ plus equality as well as addressing systematic discrimination and justice have dash momentum and recent years. People are increasingly recognizing the importance of dismantling structures that dash inequality and fostering in-, inclusivity in all aspects of society. Call for, calls for justice, representation and equal opportunities have sparked conversations and initiatives aimed at creating a more equitable world. It is crucial to dash in meaningful dialogue, challenge biases and actively promote diversity and build a society where everyone has equal rights and opportunity. तो देखिए, आ, अब इस सवाल, इस पूरे पैराग्राफ को पढ़ के आप ये देख पा रहे हो, इसमें देखो जब भी आप क्लोज टेस्ट अटेम्प्ट करो तो जब आप पढ़ो तो थोड़ा सा अपने आप से गेस वर्क करो कि क्या हो सकता है। The ongoing fight for social justice and equality continues to be a significant global dispersion. Dispersion मतलब होता है फैलना, डिस्पर्स हो जाना। ड्रिफ्ट, डाइवर्ज होना, डाइवर्जेंस होना मतलब फैलना। फोकस मतलब एक जगह पर इकट्ठे होना या एक पॉइंट पर इकट्ठे होना। तो इस सवाल के लिए सिंपली आंसर हमारा हो जाएगा आपका that is focus. क्यों होगा? देखो बाकी जो ऑप्शन डिस्पर्जन और डाइवर्जेंस ड्रिफ्ट दिए ये ऑपोजिट है एक तरीके से। भाई कह रहा है जो ऑनगोइंग फाइट है सोशल जस्टिस की, ठीक है, सामाजिक न्याय की, इक्वालिटी की, वो कंटिन्यू हो रही है, to continues to be a significant global focus, यानी कि अभी बहुत तेजी से लोगों का ध्यान उसकी तरफ है, लोगों का फोकस उसकी तरफ है, ठीक है। मूवमेंट्स जो एडवोकेट कर रहे हैं, जो वकालत कर रहे हैं racial, gender, L G B T Q plus equality का, एज वेल एज एड्रेस कर रहे हैं सिस्टमेटिक डिस्क्रिमिनेशन का और इनजस्टिस का, have dash momentum in recent years, यानी कि हाल ही में ऐसे मूवमेंट्स ने क्या पकड़ा है, ऐसे मूवमेंट्स ने थोड़ा सा बल पकड़ा है, ऐसे मूवमेंट्स थोड़ा और तेज हुए हैं। तो have सिंपली आप यहाँ क्या पढ़ सकते हो, have gained momentum, have scattered नहीं हुआ, स्कैटर्ड मतलब फैल जाना, तो स्कैटर नहीं हुआ है मूवमेंट, ठीक है। इन्वोक मतलब होता है बुलाना, जैसे आई इन्वोक गॉड, या जैसे <clears throat> उसने The law has invoked contempt. Invoke मतलब होता है किसी को बुलाना, इन्वोक नहीं होगा। प्रोवाइड भी नहीं किया है, मोमेंटम पकड़ा है। मोमेंटम पकड़ने के लिए अंग्रेजी होगी हमारी, मोमेंटम गेन किया है। तो have gained momentum in recent years. People are increasingly recognizing the importance of dismantling structures that, अब देखो अभी हमने ऑप्शन नहीं देखे, क्या हो सकता है यहाँ पे कि लोग जो हैं लगातार इंक्रीजिंगली रिकॉग्नाइज कर रहे हैं किसकी इंपॉर्टेंस को, कि ऐसे स्ट्रक्चर्स को डिसमेंटल किया जाए, तोड़ा जाए जो कि इनइक्वालिटी को बढ़ावा देते हैं। और आगे देखो ना, फोस्टरिंग मतलब भी बढ़ावा देते हैं किसको, इंक्लूसिव और fostering inclusivity in all aspects of society, और समाज में हर तबके में इंक्लूसिविटी को फोस्टर कर रहे हैं। तो यहाँ पर ऐसे तब चीजों को तोड़ा जाएगा, मतलब ऐसे यहाँ पर आपका गेन हो जाएगा, ऐसे स्ट्रक्चर्स को तोड़ने की बात कर रहा है। तो that dash inequality that refract, cease, perpetuate या टर्मिनेट। तो पीपल are increasingly recognising, लोग जो है लगातार रिकॉग्नाइज कर रहे हैं इंपॉर्टेंस को, किस चीज की इंपॉर्टेंस को, कि ऐसे स्ट्रक्चर्स को डिसमेंटल किया जाए that dash inequality, जो इनइक्वालिटी को बढ़ावा देते हैं। बढ़ावा देने के लिए रिफ्रैक्ट, सीज, परपेचुएट या टर्मिनेट। टर्मिनेट मतलब खत्म करना, जो बढ़ावा देते हैं, बढ़ावा देने के लिए एक ही शब्द था यहाँ पर, that is perpetuate करना। ठीक है, सीज खत्म करना नहीं कर रहे हैं, रिफ्रैक्ट नहीं, टर्मिनेट खत्म करना नहीं, परपेचुएट कर रहे हैं, बढ़ावा दे रहे हैं। एंड फोस्टर इंक्लूसिविटी को फोस्टर करने के लिए लोग इसको रिकॉग्नाइज कर रहे हैं। Calls for justice, representation and equal opportunities have sparked conversations, यानी कि जस्टिस की और लग, अ, समान अवसर की कन्वर्सेशंस को ऐसी बातों ने, ऐसी बातें शुरू हुई हैं समाज में, ऐसे, और ऐसे इनिशिएटिव्स किए जा रहे हैं aimed at creating a more equitable world, और एक समान विश्व बनाने की कोशिश की जा रही है लगातार। It is crucial to dash in meaningful dialogue, यानी कि ये आवश्यक है कि हम मीनिंगफुल डायलॉग में शामिल हों या मीनिंगफुल डायलॉग को हम बढ़ावा दें। एक पॉजिटिव शब्द आएगा यहाँ पर, तो पॉजिटिव शब्द यहाँ पे क्या है, मैनिफेस्ट, इवॉल्व, कंसाइड और इंगेज। तो हम अपने आप को एक मीनिंगफुल डायलॉग में क्या करें, इंगेज करें, मैनिफेस्ट नहीं करेंगे। मैनिफेस्ट तो करण जौहर करता है अपने सोफे पे, जैसे विकी कौशल और कटरीना की शादी करी उसने, मैनिफेस्ट। इवॉल्व, ह्यूमन इवॉल्व करता है, एक एक करके हम बेहतर हो रहे हैं, ठीक है। कंसाइड नहीं, हम इंगेज करें एक बेहतर डायलॉग में, इन मीनिंगफुल डायलॉग में, और चैलेंज करें बायसेस को और ऐसे, ऐसे, ऐसी चीजों को जो प्रमोट करते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा इंगेज, ठीक है। देखो इस तरीके की चीजें आप तभी बेहतर कर पाओगे जब आप रीडिंग करोगे। अगर आप न्यूज़पेपर वगैरह नहीं पढ़ रहे हो then आपको इन तरीके की चीज़ों को करने में दिक्कत आएगी ही आएगी, ठीक है। फिर चाहे आप सीजीएल की तैयारी कर रहे हो, चाहे स्टेनो की कर रहे हो, चाहे आप जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर की कर रहे हो, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, न्यूज़पेपर को पढ़ना अत्यंत आवश्यक है। अगर आप न्यूज़पेपर नहीं पढ़ रहे हैं तो इस तरीके के पैराग्राफ आपके लिए एक आम बात नहीं होंगे। इस तरीके के पैराग्राफ आप क्लास में पहली बार देखोगे और आप इनसे डर सकते हो, आपको लग सकता है कि यार इसमें कुछ तो अलग है, जबकि कुछ अलग नहीं है, सेम ही है। बट <clears throat> वो तभी सेम लगेगा जब आप डेली एक ऐसा पैराग्राफ एटलीस्ट पढ़ रहे हो। दस पैराग्राफ डेली आप पढ़ो ऐसे, तभी आपको ये एक आम बात लगेगी, नहीं तो ये पैराग्राफ देखकर ही आपको डर लग जाएगा। आपको इसमें पैसेज है, इसमें आपको आंसर बताना है, <clears throat> ठीक है। आपको इसमें पैसेज में क्वेश्चंस के आंसर बताने हैं। सिंपली क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। In which region do grapes ripen in August? अगस्त में किस रीजन में राइप होते हैं? तो grapes ripen in the area of California in August. तो सिंपली यहाँ पर हो जाएगा कैलिफोर्निया में अगस्त में राइप होते हैं, ठीक है। अगेन ये पैराग्राफ भी आप इस तरीके से, जैसे ये क्वेश्चन तो आसान है, लेकिन कुछ क्वेश्चन आएंगे जिसमें टोन पूछेगा, टाइटल पूछेगा आगे, तो वैसे क्वेश्चन आप तब कर पाओगे जब आप पढ़ोगे। सिर्फ बच्चों वाले सवाल हमेशा नहीं आएंगे, कुछ क्वेश्चन आपके टाइटल, टोन इस तरीके के भी आएंगे, और वो तभी पॉसिबल है जब आप न्यूज़पेपर रीडिंग करोगे। That is very very important. Based on your reading of the passage, select the most appropriate word which best describes luscious. तो आप लशियस को बेस्ट डिस्क्राइब कौन सा वर्ड कर रहा है? स्मूथ, जूसी, सॉफ्ट या फिर लार्ज। तो लशियस आपका यहाँ पर लिखा हुआ है on woody plants known as vines, luscious smooth skin. तो लशियस के लिए जो सही शब्द आता है वो आता है आपका स्मूथ, जूसी, सॉफ्ट, लार्ज नहीं होगा, आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे जूसी। लशियस होता है जूसी, इसी से लिशियस जो आपका एक ऐप है जिससे आप नॉनवेज ऑर्डर कर सकते हो, वो लशियस जूसी से बना हुआ है। Juicy is the correct word. हाँ, select the most appropriate title for the passage. Again title of the for the passage पूछ रहा है। वाइन मेकिंग, क्या इसमें वाइन मेकिंग का प्रोसेस समझाया गया है? नहीं, इसमें आपको ये बताया गया है कौन सी चीजें कहाँ पाई जाती हैं। Varieties of grapes, grapes and world, grapes and its uses. तो on woody plants known as vines, luscious smooth skin berries called grapes grow in dense clusters. In particular grapes are grown in France. ये जगह जगह पे आपके कैसे कैसे ग्रेप्स होते हैं इसके बारे में बताया। टेल टेबल ग्रेप्स बड़े होते हैं, स्वीटर ग्रेप्स ऐसे होते हैं। वाइन बनाने के लिए आपको ये करना है, ग्रेप्स जो है यहाँ होते हैं। तो बेसिकली जानकारी आपके ग्रेप्स के विषय में ज़्यादा है, वाइन मेकिंग का प्रोसेस तो ये नहीं बता रहा है। आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ग्रेप्स एंड इट्स यूजेस। इस तरीके की जो क्वेश्चन है, जैसे वेराइटीज ऑफ ग्रेप्स तो देखो यहाँ नहीं बताई है ऑब्वियसली उसने, तो वो नहीं होगा। Grapes and world, grapes and its uses से मोर करेक्ट यहाँ पर इन्होंने यही दिया है क्योंकि यहाँ पे उन्होंने इसके यूज भी बताया। To create wine 80% of the grapes are crushed, the fermentation process होता है, ग्रेप्स आपके कैलिफोर्निया में राइप होते हैं, फिर वो वाइन बनाने के लिए कट किए जाते हैं। तो इन्होंने उसका यूज़ पे ही ज़्यादा फोकस किया है, इसलिए grapes and it's uses he correct है। ग्रेप्स एंड द वर्ल्ड नहीं होगा। ग्रेप्स एंड द वर्ल्ड मुझे लग रहा था वो तब होता जब वो आगे उसके विषय में ही बताता कि कौन सा ग्रेप्स कहाँ पाए जाते हैं, बट उसने आगे वाइन बनाने पे भी फोकस ज़्यादा किया है और कैसे क्या चीज़ें उस पर फोकस किया है, इसलिए grapes and its uses is correct.
चलिए, what does the fermentation process do? Fermentation process क्या करता है? तो यहाँ पर इन्होंने बताया the fermentation process turns grapes into wine. तो ग्रेप्स को वाइन में कन्वर्ट कर देता है, तो आंसर हो जाएगा हमारा पहला। ठीक है, नेक्स्ट, अब ये वाला पैराग्राफ आप इस ध्यान से पढ़िए, उसके बाद हम इसके क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करते हैं। हाँ जी, पढ़िए। The discovery of a new bird species has sparked excitement among ornithologists and bird enthusiasts worldwide. ठीक है, यानी कि कोई नई बर्ड पाई गई है जिससे ऑर्निथोलॉजिस्ट और बर्ड, बर्ड एंथुजियास्ट में काफ़ी उत्साह है। The bird जिसका नाम है सफायर विंग्ड वार्बल, डिस्कवर्ड की गई है कहाँ पे? एक remote tropical island rain forest में। वो काफ़ी यूनिक बर्ड है जिसमें ब्राइट वाइब्रेंट ब्लू फेदर्स हैं, डिस्टिंक्टिव मेलोडिक सॉन्ग है। <clears throat> Bird watchers and nature enthusiasts have been flocking in the island in hopes of catching a glimpse of this elusive and captivating creature. यानी कि जो बर्ड वॉचर्स हैं और नेचर के एंथुजियास्ट हैं वो वहाँ पे इकट्ठे हो रहे हैं। फ्लॉक मतलब बर्ड्स को इकट्ठा होती हैं तो फ्लॉक करते हैं, बट यहाँ पे चूंकि बर्ड्स के लिए इकट्ठे हो रहे हैं इसलिए उन्होंने फ्लॉक का यूज़ कर दिया, मतलब इकट्ठे हो रहे हैं उम्मीद में कि वो उस इल्यूसिव और कैप्टिवेटिंग जो मंत्रमुग्ध करने वाला क्रीचर है उसका एक झलक पा पाएंगे। The discovery of the sapphire-winged warbler, uh, highlights the importance of preserving and protecting habitats. तो ये जो इसकी डिस्कवरी है ये इस बात पर हाईलाइट करती है कि हमें हैबिटाट्स को बचा के रखना है। Amidst the excitement surrounding the discovery of the sapphire-winged warbler, researchers have embarked on a mission to uncover the bird's migratory patterns. तो इसके बीच में रिसर्चर्स ने इस बात पे मिशन शुरू कर दिया है कि वो उसके माइग्रेटरी पैटर्न्स को पता कर पाएं। Equipped with satellite tra-, tracking devices, they aim to trace the remarkable journey of this species across vast distances. By unraveling its migratory routes, st-, जो stopover locations, हाँ, यानी कि जो सैटेलाइट ट्रैकिंग डिवाइसेस से इक्विप होकर वो एम कर रहे हैं रिमार्केबल जर्नी को ट्रेस करने के इस स्पीसीज के कि वो कहाँ कहाँ जाते हैं उस पर। By unravelling its migratory routes, migratory routes को पता करके साइंटिस्ट इस बात पर उम्मीद कर रहे हैं कि वो उन्हें पता चल पाएगा into challenges the sapphire winged warbler faces during its arduous travels. At least उनको पता चल पाएगा कि वो अपने ट्रैवल के दौरान क्या-क्या चैलेंजेस फेस करती है bird. The local community on the tropical island has embraced the new found avian resident with great enthusiasm. Local community ने बहुत अच्छे से इसको स्वागत किया एक तरीके से।
Efforts are underway to raise awareness about the importance of conservation and to create protected areas that ensure the continued existence of the exquisite species. यानी कि इस चीज़ पे प्रयास जारी हैं कि इस तरीके के जो एरियाज हैं उन्हें बचा के रखा जाए, रखा जा सके, कंजर्व किया जा, संरक्षण किया जा सके। Identify the most appropriate word for the stare. Stare मतलब होता है घूरना। आपको अब यहाँ पर देखने से संबंधित वाइब्रेंट मतलब चमकदार, आर्डसनेस मतलब बहुत मेहनत वाला, एक्साइटमेंट उत्साह, एक ही शब्द है जो देखने से रिलेटेड है, that is glimpse. तो यहाँ पर अप्रोप्रिएट एंटोनिम आपसे पूछ रहा है, तो यहाँ पर हो जाएगा ग्लिम्स, क्योंकि स्टेयर मतलब घूरना और ग्लिम्स मतलब होता है झलक पाना। तो सही जवाब यहाँ पर आपका झलक पाना ही हो जाता है। ठीक है, glimpse is the correct answer यहाँ पर। Next, hmm, select the most appropriate title for the given passage. आपको टाइटल बताना है करेक्ट पैसेज का क्या होगा। तो the select most appropriate the unique features of the sapphire winged warbler, migratory journey of the sapphire winged warbler, the curious behaviour of birds in remote islands और conservation efforts in tropical rain forest. किस चीज पे सबसे ज्यादा फोकस इस पैराग्राफ में हो रहा है? क्या कंजर्वेशन पे हो रहा है, क्या आप उस जो बर्ड है उसके फीचर्स पे ज़्यादा बात कर रहे हैं, या फिर आप बिहेवियर की बात कर रहे हैं, the curious behaviour of birds, <clears throat> या आप क्यूरियस बिहेवियर की बात कर रहे हैं बर्ड्स के इन ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में। किस चीज़ पे आप सबसे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं उसी चीज़ पे आपको सबसे ज़्यादा, उसी चीज़ पे आपको वही आपका इसका टाइटल या फिर वही इसका अप्रोप्रिएट टाइटल हो, होना चाहिए। ठीक है, so what is the correct title for the passage आपको बत-, बताना है। Alright, so most appropriate title कह रहा है the unique features of sapphire winged warbler, migratory journey, curious behaviour of birds. देखो इन जनरल सारे बर्ड्स के बारे में बात वो नहीं कर रहा है, तो क्यूरियस बिहेवियर ऑफ बर्ड्स नहीं हो सकता। कंजर्वेशन पे बात बहुत एक लाइन में एंड में करिए, पूरी बात यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ sapphire winged warbler, warbler bird पे ही हो रही है। यूनिक फीचर्स, उसके सारे फीचर्स को वो नहीं बता रहे हैं। मेन फोकस यहाँ माइग्रेटरी पैटर्न्स पे हो रहा है कि माइग्रेटरी पैटर्न्स को पता कर लें, कैसे पता कर लें उसके तरीके बता रहा है। तो <clears throat> ये नहीं होगा, आंसर हो जाएगा migratory journey of the sapphire winged Alright, so the answer will be the migratory journey of the sapphire winged warbler. Simple. Next question पर आते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन कहता है which statement best reflects a fact mentioned in the given passage. तो आपको इसमें फैक्ट बताना है। ध्यान रखिए जब भी आप पैसेज के क्वेश्चन करिए तो आप पैसेज को ध्यान में जरूर रखिए, बिना पैसेज को पढ़े हुए क्वेश्चन आंसर नहीं करने हैं। लिखते हैं the sapphire winged warbler is the largest bird in the species in the avian kingdom, ऐसी बात कहीं नहीं लिखी हुई है। दूसरे इस सेंटेंस में करें schools on the island organise annual bird watching competitions, ऐसी बात भी कहीं नहीं लिख रहा है। The sapphire winged warbler is the only bird species on the tropical island, ये भी नहीं कह रहा है। Researchers are using satellite tracking devices, ये करेक्ट है। यहाँ पर लिख रहा है equipped with satellite tracking devices they aim to trace the remarkable journey of the, uh, of this species across vast distances. So the answer is second. ये बात इन्होंने फैक्ट मेंशन किया हुआ है। अगले सवाल पर आते हैं। कहता है 41, कह रहा है based on the given passage which of the following inferences can be made. इससे हम क्या इन्फर कर सकते हैं? तो कह रहा है in conservation efforts are solely focused on protecting the sapphire winged warbler, ऐसी बात कहीं नहीं लिख रही है, कैसे इन्फर कर लेंगे, ऐसा कहीं नहीं कह रहा है, तो ये भी नहीं इन्फर कर सकते हैं, ये इन्फर नहीं कर सकते हैं। The discovery of the sapphire winged warbler has sparked global interest, यहाँ कह रहा था scientific community has lost interest, lost तो नहीं हुआ, इंटरेस्ट बढ़ा है। The sapphire winged warbler is aggressive and territorial bird species, इसके बारे में भी जानकारी नहीं दी गई है। ठीक है, यहाँ लिखता है पहली लाइन में the discovery of a new bird species had sparked excitement, अगर एक्साइटमेंट बढ़ा है तो ग्लोबल इंटरेस्ट बढ़ा है, यानी कि आंसर हो जाएगा हमारा fourth is the correct answer in this question. Clear? Alright, let's see the question number 42. Alloys give steel unusual hardness, toughness or ability to resist rust. Steel is often called the backbone of modern industry. Almost everything we use is either made of iron or steel or made of, um, has been made with tools and machinery of these metals. Ships, trains, trucks and autos are made largely of steel. Even the safety pins and the needles you use are made of steel. Oils well are drilled, oil wells are drilled with uh, drilled with steel machinery. Steel pipelines transport oil, minerals are mined, mined with steel equipment. Farm machines are mostly steel. Large buildings have steel framework. What is the tone of the passage? Judgment हो रहा है? नहीं। क्रिटिसाइज कर रहे हैं किसी को? नहीं। आयरनी नहीं। इंफॉर्मेटिव यहाँ पर हो जाएगा, आंसर हो जाएगा हमारा, पैसेज हो जाएगा informative, because in general steel के विषय में इंफॉर्मेशन दे रहा है। <clears throat> Identify the structure of the passage. Sequential क्या इवेंट्स को बता रहा है कि 1901 में ये हुआ, 1902 में ये हुआ, 1903 में हुआ? नहीं। क्लासीफाई कर रहा है? नहीं, क्लासिफिकेशन नहीं है कि ए है, ये है, बी है। कॉज इफेक्ट नहीं बता रहा है, क्या है? डिस्क्रिप्शन दे रहा है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे descriptive.
44, select an appropriate title for the passage from the given options: manufacturing, steel industry, mineral ores and resources of steel. तो मैन्युफैक्चरिंग इन जनरल बात हो रही है? नहीं। मिनरल ओर्स की बात हो रही है, minerals are mined with steel, mineral ores की बात नहीं हो रही है। रिसोर्सेज ऑफ स्टील की बात भी नहीं हो रही, इन जनरल स्टील इंडस्ट्री की बात हो रही है, क्या क्या स्टील इंडस्ट्री में होता है। And last but not the least, why is steel often called the backbone of modern industry? क्योंकि मैम बैकबोन क्यों कहा जाता है? Steel is often called the backbone of the modern industry. क्यों? क्योंकि almost everything we use is either made of iron और स्टील और has been made of made with tools and machinery of these metals. तो ये कारण है। तो steel is used in almost every tool and machinery. तो आंसर आ जाएगा थर्ड। ध्यान दीजिए, पैसेज वाले क्वेश्चंस में आपको ये मेन फोकस रखना होता है कि आपको सारे आंसर पैसेज पढ़ के देने, अपने मन से नहीं देने हैं। जैसे ये वाला ऑप्शन थे, इसमें आपने क्या पढ़ा? Steel is often called backbone of industry. क्यों? क्योंकि almost everything we use is either made of iron और स्टील। तो वो ऑप्शन थर्ड में दिया हुआ है इसलिए, ठीक है। चलिए, so will keep it till here. अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में। Till then take very very good care of yourself, have a very great day ahead. Thank you so much, bye bye. इसके अलावा अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं, अगर आप इस पेपर की पीडीएफ या जो हमने पढ़ा है इस पीडीएफ को अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाता है। LSG learn study and grow नाम से हमारा एप्लीकेशन है, इस पर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा। वहाँ पे आप पीडीएफ्स एंड हैंडआउट्स का एक सेक्शन है, वहाँ भी मिल जाएगा। इसके अलावा फ्री कोर्सेज का एक सेक्शन है जहाँ पे भी आपको इस वीडियो का पीडीएफ मिल जाएगा। तो अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो उस एप्लीकेशन से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपने अभी तक Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो Telegram को भी ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा सर्च भी आप कर सकते हैं at the rate aman trivedi नाम से, ठीक है। <clears throat> और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लीजिए। अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and have a very great day. Thank you so much, bye bye.